हेलो गाईज, वैलकम टू स्टड़ी विथ्यू चेनल, आज यहाँ पर CCI इंटनसीब प्रोग्राम निकल कर आया है 2022 में डेटमिस कम्पिटिशन कमिशन आफ इंडिया के तरब से ओनलाइन इंटनसीब प्रोग्राम है 2022 के लिए और यह इंटनसीब प्रोग्राम क्या है, क्या इनके डिटेल्स है हर एक चीज़ के बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में तो वीडियो को लास्ट तक जोड देखेगा और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक स्टडी वीट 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 को सब्सक्राइब निक्या है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में इस वीडियो को जितना हो सके सेर भी करें तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इंटनसीब प्रोग्राम 2022 के बारे में जैसे कि यहाँ पर आप स्क्रीन के उपर दे सकते हैं कंपिडिशन कमिशन ओफ इंडिया के तरब से यहाँ पर इंटनसीब प्रोग्राम अप्रेल से लेकर जून के बीच में 2022 में निकाला गया है और यह जो CCI ओनलाइन इंटनसीब होने वाला है COVID-19 pandemic के कारण से एक इंटनसीब प्रोग्राम पहले निकला था जिसके कारण से कुछ समय के लिए बंद कर दिया गया और यहाँ पर फिर से students के benefit के लिए इस commission के दवारा जो है continue किया जा रहा है online intensive जो मार्च 2022 के बाद date means अप्रेल से लेकर जून 2022 तक रहेगा और जो भी eligible candidates है वो application यहाँ पर apply कर सकते हैं और apply कैसे करना है इस term को जरूर समझ लेना आपको तब ही आपका application को यहाँ पर consider किया जाएगा तो अगर आप apply करना चाहरे अप्रेल 2022 के लिए intensive के लिए तो आपको यहाँ पर आपका application 1st March 2022 तक पहुच जाना चाहिए और अगर आप apply करना चाहरे हैं मई 2022 इंटनसिप के लिए तो आपका application यहाँ 1st April 2022 तक पहुच जाना चाहिए और अगर आप June 2022 के लिए इंटनसिप के लिए apply करना चाहरे हैं उसी के अनुसार आपको यहाँ पर application को apply करना है इसके साथ साथ अगर किसी दूसरे format में आप apply करते हैं तो आपका reject कर दिया जाएगा और statement of purpose that means हर एक states जो apply करेंगे उन्हे statement of purpose ज़रूर यहाँ पर लिखना है जिसके reason आपको यहाँ देने है certification and recommendation by institute होगा जिसके आपके college या institute के दोरा sign होना चाहिए और इसके साथ साथ आपको application जो भी आप देने वाले हैं यहाँ पर आप bona fide भी issue होगा एक तरह का जो आपके कौन से year में आप पढ़ाई कर रहे हैं अभी और student जो है वो किस institution के हैं और क्या पर swing कर रहे हैं कौन से year में है वो उस bona fide में लिखा रहेगा और यह जो application होगा चाहिए इस सब सारे चीज़ आपके registrar, hod, director या फिर जो भी authorized official होगे उन्हें यहाँ पर देना है और साथ में application जो है यह आपका send करना है pdf mode में सिर्फ online ही और hard copy यहाँ पर application accept नहीं किया जाएगा और email करना है जो भी यहाँ पर apply करना चाहरे है उनको email करना है यह सब सारे documents video format में करके और जो email का heading होगा subject जोगा वो होगा online intensive during the month of अगर आप April में करना चाहरे तो month of April 2022 लिखिए अगर मैं में करना चाहरे तो मैं 2022 लिखिए अगर आप June में करना चाहरे है तो June 2022 यहाँ पर लिखना है तो यह आपका heading होगा subject होगा email id का और email id क्या है वो हम बता देते हैं तो यहाँ पर जो email id है intensives at the red cci.gov.in intensive का spelling क्या है i-n-t-e-r-n-s-h-i-p-s at the red cci.gov.in यह email id आपको ध्यान रखना है इसी पर आपको send करना है सारे document PDF में PDF format में करना है और एक ही format में होगा साथ में यहाँ पर किसी भी तरह का अगर आप application send करते हैं या फिर address किसी दुसरे email id पर भाशते हैं किसी भी तरह का consider नहीं किया जाएगा और फिप नंबर में जो भी candidate shortlist होंगे यहाँ पर जो भी candidate shortlist होंगे उन्हें यहाँ पर guide mentorship किया जाएगा जो officer होंगे CCI की दौरा और यहाँ पर internship उनका details जो है mentor guide का वो सारे कुछ provide करवाय जाएगे आपको और हमें सब वो touch मेरेगे एक दूसरे के जो आपको assign करेंगे हर एक work और यह online internship होगा जो duration होगा online internship का वो one week हो सकता है two weeks हो सकता है या फिर three week या फिर एक महिना भी हो सकता है one month भी हो सकता है और यह decide किया जाएगा mentorship mentor और guide के दौरा depending on your work assign तो यहाँ पर यह decide किया जाएगा कि आपके mentor यह guide है उन्हें के थूरू यहाँ पर decide किया जाएगा जो आपका duration होगा online internship का वो one week होगा या फिर two week या three week या फिर one month होगा और इसके साथ साथ every month जो भी apply करेंगे उनको यहाँ पर CCI के advocacy division के दौरा review किया जाएगा meeting conduct करके और second week में फिर जो month होगा उसमें virtual mode में conduct किया जाएगा और किसी वी तरह का request accept नहीं किया जाएगा कि अगर आप one month से जाधा apply करना चारहे date miss अगर आपका intensive करने का month है कि आप मैं से लेकर जुन तक करें तो यहाँ पर किसी भी तरह का acceptance नहीं होगा आपको एक month ज्यादा से maximum one month तक का आपको intensive करने को मिल सकता है वो भी depend करता है आपके mentor या guide के उपर और साथ में यहाँ पर certification जो है confirmation वो आपको assign किये जाएगा intensive के दौरा और यहाँ पर work completed होने के बाद आपके satisfaction यहाँ काम के satisfaction के बिलोंग में आपको यहाँ intensive का electronic certificate provide करवाय जाएगा जो period of intensive भी आपको होगा वहाँ पर electronic mode में ही certificate provide करवाय जाएगा और जो भी shortlist candidate होंगे उन्हें यहाँ पर उनके email में ही contact किये जाएगे और जो भी होगा उनके email के through ही यहाँ पर shortlist का information दिया जाएगा और यहाँ पर 7th number में लिखा हो है किसी भी तरह का stipend या फिर honorarium इसी भी तरह का paid नहीं किया जाएगा online internship को लेकर और इसके जो भी prescribed format है एक बार आप website में जाकर देख ले और उस website आपका सही रहे ठीक है और जो भी डाउट होता है वो आप comment section में comment किजेगा मैं try करूँगा आप सभी का reply करने का और इसी तरीके से internship या फिर अलग जो भी वीडियो आते हैं law selected वो सारे वीडियो देखने के लिए study with me को चलो subscribe कर लें आप सभी से request है कि आप लोग subscribe नहीं करते हैं तो चैनल को subscribe कीजे और वीडियो को जितना हो सके अपने whatsapp group social media पर सभूर सेर करें आप सभी से request है तो मिलते है next वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद